Hello friends, welcome to Shortcut Kitchen. आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी vegetable soup जो पीकर आपको टेस्टी तो लगेगा ही और साथ साथ इससे आपका वज़न भी घटेगा। ये बहुत ही टेस्टी सूप है, इसमें कोई तरह का ऐसा मसाला नहीं है जिससे आपका वज़न बढ़े और ये ठंड में आपको गर्माश भी देगा। तो चलिए फ्रेंड्स, जानते हैं इस बहुत ही टेस्टी से सूप की रेसिपी।
इसके लिए सबसे पहले हमें एक कढ़ाई लेना है। अब आप इसमें ऐड कीजिए हाफ टी स्पून घी। इसके जगह आप बटर भी यूज़ कर सकते हैं, मगर घी हेल्दी ऑप्शन में है तो मैंने वो यूज़ किया। यहाँ पर मैंने एक इंच का अदरक का टुकड़ा और पाँच छः लहसुन की कलियों को अच्छे से बारीक बारीक काट लिया है। दोनों को हम इसमें डाल देंगे। देखिए, हमें एकदम बारीक लेना है इसको और हल्का सा हमें इसको भून लेना है तीस सेकेंड के लिए। अब यहाँ पर मैंने देखिए एक एक हरी मिर्च को बिल्कुल बारीक काटा है। हरी मिर्च आप स्किप भी कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस है बिल्कुल। मैंने यहाँ पर एक प्याज लिया है, छोटा छोटा उसको काट लिया है। बहुत ही बारीक बारीक आप सब्जी को चॉप करें, इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब हमें इसे हल्के से मिक्स कर लेना है। यहाँ पर मैंने ऐड किया है प्याज पत्ती। प्याज पत्ती मैंने अच्छे से लिया है, एक कटोरी भरकर बारीक बारीक मैंने इसको काट लिया है और फिर इसमें मैंने इसको ऐड किया है। अभी मटर का सीज़न है तो मैंने यहाँ पर चार पांच मटर के दाने, मटर को छील के उसके दाने ले लिए हैं। उस जगह पे आप थोड़ा कॉर्न भी यूज़ कर सकते हैं। आज हमने कॉर्न को यूज़ नहीं किया है। यहाँ पर मैंने आधा शिमला मिर्च को बिल्कुल बारीक काट लिया है, वो भी हम इसमें डालेंगे। जो भी आप सब्जी ऐड करें इसको आप चलाते जाएं, मिक्स करते जाएं, इस बात का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर बहुत ही बारीक मैंने आधा गाजर को काट लिया है। देखिए बहुत ही बारीक बारीक हमें गाजर को काटना है। सब सब्जी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने बहुत ही बारीक श्रेडेड पत्ता गोभी को ले लिया है। ये भी पूरा एक कटोरी भरकर है। ये थोड़ा आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, मैंने पहले ही बताया आपको। अब इन सबको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। देखिए इस तरह से हमें इसको चलाते जाना है। यहाँ पर मैंने अब पानी ऐड किया है, एक ग्लास मैंने ऐड कर दिया है। ये हमारा दूसरा ग्लास पानी का है। हमें तीन ग्लास इसमें पानी के ऐड करने हैं। देखिए मैंने तीन ग्लास डाला है यहाँ पर। अब इसमें मैं चार से पाँच बीन्स को बारीक काटा है, वो भी डाल डालूंगी, मैं ऐड करना भूल गई थी। अब इन सबको हमें ढककर अच्छे से पकाना है। देखिए फ्रेंड्स, लगभग पाँच मिनट हो गया है, कितना अच्छा उबल रहा है, कितना अच्छा पक रहा है। अभी हम इसे और पकाएंगे। उससे पहले मैं यहाँ पर ऐड करूँगी तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर लिया है हमने, उसमें थोड़ा सा पानी डाला है। इस तरह का हमें स्लरी तैयार कर लेना है कॉर्नफ्लोर का। और अब हम इसमें डालेंगे तीन तीन चम्मच इसलिए लिया है क्योंकि तीन ग्लास पानी है, उसका मेजरमेंट के हिसाब से हमें थोड़ा थोड़ा इसमें डालते जाना है और मिक्स करते जाना है। तो ये बहुत ही अच्छा गाढ़ा भी होने लगेगा
और साथ साथ इसका टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा। अब यहाँ पर थोड़ा सा हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। आप अपने हिसाब से नमक डालिए, इसमें बहुत ज़्यादा मसाला हमको ऐड नहीं करना है। थोड़ा सा हम डालेंगे
काली मिर्च। काली मिर्च और नमक मैंने ऐड किया है, बस दो ही मसाला मैंने ऐड किया है और इसको हमें फिर ढककर पकाना है। आप चाहो तो फ्रेंड्स इसमें अपने पसंद का सोया सॉस, टोमेटो सॉस डालकर थोड़ा सा इसको और फ्लेवर का बना सकते हो, मगर आज हम इसको वेट लॉस के हिसाब से बना रहे हैं तो हम बहुत ज़्यादा फ्लेवर इसमें ऐड नहीं करेंगे। देखिए ये पककर गाढ़ा हो चुका है दोस्तों, बस इस स्टेज पे हम इसको बंद कर देंगे, मगर हमें इसे 10 मिनट तक ठंडा करना है, उसके बाद ही हम इसको सर्व करेंगे। तो जब तक ये ठंडा हो रहा है फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि जो भी मैं नई रेसिपीज़ डालूँ वो आप तक नोटिफिकेशन पहुँचती रहे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको सर्व कर दिया है। बहुत ही टेस्टी फ्लेवर्ड सूप तैयार है फ्रेंड्स, तो आप लोग इसको ज़रूर से बनाकर ट्राई करें। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Till then bye, see you soon. इस विंटर आप इसको ज़रूर से एंजॉय करें।